नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आपको मालूम है कि हमने ज्योतिष ज्ञान के नाम से सीरीज चलाई है, जिसमें बहुत ही बेसिक से लेके और एडवांस तक astrology पढ़ाई जाएगी। और जो इस सीरीज को देखेंगे, मेरा मानना है कि वो एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे। तो अभी हम गोचर के बारे में बात कर रहे थे, तो उसी टॉपिक को ज़्यादा वे टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे बढ़ाते हैं कि हम लोग गोचर में क्या-क्या देखें। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है कि गोचर में हम लोग क्या-क्या देखें। तो मैंने आपको थोड़ा हिंट पहले भी अली वीडियो में भी दिया था कि गोचर में हम लोगों को क्या-क्या देखना चाहिए। कि गोचर में हम लोगों को देखना चाहिए कि लग्नेश की स्थिति कैसी है, लगन का जो स्वामी है उसकी स्थिति कैसी है, कहीं वो पीड़ित तो नहीं है, कहीं वो अशुभ ग्रहों से ग्रस्त तो नहीं है, कहीं वो नीच की राशि में तो नहीं बैठा। भावेश की स्थिति कैसी है, जिस भी भाव के बारे में हम बात करना चाहते हैं, किसी भी भाव के स्वामी के भाव के रिजल्ट के बारे में बात करना चाहते हैं, अगर हम सातवें भाव के रिजल्ट के बारे में बात करना चाहते हैं तो सप्तमेश की स्थिति कैसी है गोचर में, अशुभ ग्रहों से ग्रस्त है, नीच राशि में है या शत्रु राशि में है या कहाँ प्लेस्ड है। इसी प्रकार से दशानाथ की स्थिति को देखना है। दशानाथ में भी मेन फोकस कीजिए आप अंतरदशा के ऊपर। महादशा तो चूंकि इंसान की प्रकृति को चेंज करता है, तो अंतरदशा पे फोकस कीजिए कि अंतरदशानाथ कहाँ पर है। अंतरदशानाथ अगर अच्छे स्थान पे है, अंतरदशानाथ अगर अच्छे ग्रहों से ग्रस्त है, शुभ ग्रहों से ग्रस्त है, तो उस केस में गोचर बहुत अच्छा होता है। फिर मैंने आपको बताया था कि गुरु और शनि का गोचर देखना बहुत आवश्यक है, क्योंकि गुरु ब्लेसिंग का कारक है और शनि कालखंड का कारक है, तो इनका गोचर भी चेक कर लेना चाहिए कि इनका गोचर भी अच्छा है या नहीं है, पीड़ित तो नहीं है गोचर में। और जन्मकालीन चंद्रमा से भी गोचर इनका चेक करना चाहिए, क्या जन्मकालीन चंद्रमा से इनका गोचर ठीक है। अगर ठीक होगा तो मन की परेशानी नहीं होगी, अगर खराब होगा तो मानसिक परेशानी रहती है काम बनते हुए भी। आपका गोचर ठीक है, सब कुछ ठीक है, आपको रिजल्ट मिल गए, लेकिन आपको फिर भी मानसिक परेशानी है, फिर भी आपके अंदर एक खुशी नहीं है, तो इसका रीजन यही हो सकता है कि गोचर में इन ग्रहों का, जिनकी मैंने बात की आपसे, लग्नेश की, भावेश की, दशानाथ की, गुरु और शनि की, चंद्रमा से गोचर शुभ भावों में नहीं है। अगर शुभ भाव में होता तो आपको मानसिक खुशी भी बहुत होती साथ साथ, काम बनने के साथ साथ। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो नहीं बताए जाते हैं कि सगाई कहाँ से देखते हैं। शादी को हम सातवें भाव से देखते हैं, तो सगाई के लिए हमेशा पांचवां भाव देखा जाता है। अगर किसी का पांचवा भाव भी पीड़ित हो तो उसकी शादी में डिले होने के पूरे चांसेस होते हैं, क्योंकि पांचवा भाव सगाई का भाव होता है, पांचवा भाव प्रेम का भाव होता है, पांचवा भाव एंगेजमेंट का भाव होता है। तो पांचवा भाव अगर पीड़ित है तो कह सकते हैं कि शादी में डिले होने के चांसेस हैं। या पांचवें भाव बहुत पीड़ित है तो ये भी कह सकते हैं कि रिश्ता होने के बाद अक्सर एक आध बार रिश्ता ऐसा भी हो सकता है कि रिश्ता टूट गया हो।
किसी भी कुंडली में लगन की डिग्री जरूर देखें। कई बार क्या होता है कि लगन मुश्किल से एक डिग्री से कम होता है या उनतीस डिग्री से ज्यादा होता है, तो उस केस में लगन को चेंज करके चेक करना चाहिए, क्योंकि बड़ा असमंजस का रिजल्ट मिलता है। अगर किसी जातक का लगन जीरो डिग्री और थर्टी मिनट्स है, एक डिग्री से कम है, तो बड़ा मुश्किल होता है डिसाइड करना कि इसका लगन ये कर्क है या इसका लगन मिथुन है। तो ऐसे में मिथुन लगन से कुंडली बना के उसकी कुंडली को चेक करना चाहिए। अगर ठीक बैठती है तो वो एक अच्छा रिजल्ट देती है और उसी कुंडली को आपको एक्सेप्ट करना चाहिए। अगर किसी जातक का लगन उनतीस डिग्री समथिंग है, उनतीस डिग्री है, दस मिनट है या बीस मिनट है, तो उस केस में और कर्क लगन है तो अगला लगन सिंह लगन लगा के कुंडली को चेक करिए। अगर सिंह लगन लगा के कुंडली चेक करने में ठीक आती है या उसकी कैरेक्टरिस्टिक ठीक आती है तो वो आपके लिए एक्चुअल कुंडली आपकी सिंह लगन की होगी, ना कि कर्क लगन। तो ये जरूरी है ध्यान रखना कि लगन की डिग्री क्या है आपकी कुंडली में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको देखना बहुत आवश्यक है। किसी भी कुंडली में और क्या बहुत जरूरी चीज है, किसी भी कुंडली में आपको तीनों त्रिकोण की स्थिति जरूर देख लेनी चाहिए। अगर तीनों त्रिकोण कुंडली में आपके त्रिकोण की स्थिति मजबूत है, यानी उनके स्वामी अच्छी जगह प्लेस्ड हैं, ज्यादा उनके पर प्रभाव नहीं है, त्रिकोण पाप प्रभाव में नहीं है, त्रिकोण कौन से हुए? पहला, पांचवा और नवा भाव, तो ऐसा जातक जीवन में प्रोग्रेस बहुत करता है। आप क्या कहते हैं? कहते हैं कि जो आईएएस आईएपीएस जो बनते हैं उनके तीनों त्रिकोण अच्छे होने जरूरी होते हैं। तीन में से एटलीस्ट दो त्रिकोण तो अच्छे हों, दो त्रिकोण तो अच्छे हों, पांच नौ अच्छा हो या एक नौ अच्छा हो या एक पांच अच्छा हो, तो अगर तीनों त्रिकोण अच्छे हैं तो तो बेस्ट है। ऐसा जातक तो बहुत तरक्की करेगा, उसमें तो कोई देख सोचने वाली बात ही नहीं है। और तीन में से दो त्रिकोण भी हैं तो भी गुड है, तो भी अच्छा है। लेकिन तीनों त्रिकोण खराब हैं और राजयोग बन रहे हैं कुछ कि जी मेरी कुंडली में तो गज केसरी योग बन रहा है, मेरी कुंडली में तो ये वाला दुर्धरा योग बन रहा है, लेकिन तीनों त्रिकोण की स्थिति खराब है, तीनों त्रिकोण में अशुभ ग्रह बैठे हुए हैं, अशुभ ग्रहों से त्रस्त हैं, या उनके स्वामी आठवें बारहवें भाव में बैठे हुए हैं, तो राजयोग होते हुए भी कुंडली में आपको उसका फल नहीं मिल पाएगा, क्योंकि जो त्रिकोण हैं आपके वो आपके अच्छी जगह से नहीं है, आपके मजबूत नहीं है। एक बहुत सवाल आता है कि लैंड सेल परचेज कहाँ से देखें। ये मुझे काफी कमेंट्स में लोगों ने लिखा था कि साहब भूमि की खरीद फरोख्त किससे देखें, शनि से देखें या मंगल से देखें। तो मैं आज क्लियर कर देता हूं कि लैंड की सेल परचेज जो होती है, भूमि की जो खरीद फरोख्त होती है, वो शनि से देखनी चाहिए और बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन मंगल से देखना चाहिए।
लैंड की सेल परचेज शनि से और बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन मंगल से देखना चाहिए। कुंडली में एक चीज और भी ध्यान रखनी चाहिए कि ग्रह अपनी मूल त्रिकोण राशि से कौन से भाव में गया है। मान लिया कि वो लगन से तो अच्छे भाव में गया है, लगन से तो नवे भाव में चला गया, लगन से कोई भी ग्रह किसी भाव का स्वामी अपने नवे भाव में चला गया, लेकिन अपनी मूल त्रिकोण राशि से अगर वो आठवें गया है तो थोड़ी उस भाव की हानि हो जाती है। तो वो भी ध्यान रखना जरूरी है कि ग्रह अपनी मूल त्रिकोण राशि से कहाँ गया है। और क्या देखना चाहिए, किसी भी कुंडली में जब भी कोई कुंडली आपके पास आए तो सूर्य, चंद्र और मंगल ग्रह को जरूर चेक कर लें, क्योंकि सूर्य आत्मा का कारक है, सेल्फ कॉन्फिडेंस का कारक है, आत्मशक्ति का कारक है। चंद्रमा मन का कारक है, आप चंद्रमा मन का कारक है, तो चंद्रमा मजबूत तो आपका मन मजबूत, आप मानसिक परेशानी आपको नहीं होगी। सूर्य मजबूत तो आपकी आत्मिक शक्ति मजबूत, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत बढ़िया होता है। और इसी प्रकार मंगल को चेक कर लें, अगर मंगल मजबूत तो आपका पराक्रम भी अच्छा होता है, आपके अंदर एनर्जी भी अच्छी होती है। तो किसी भी जातक की कुंडली में अगर सूर्य, चंद्रमा, मंगल ठीक हो तो वो बहुत बढ़िया कुंडली कहलाती है और उसमें ज्यादा फर्क, ज्यादा चीजों का फर्क नहीं पड़ता। ज्यादा अगर दुर्योग भी होंगे उसके अंदर, दोष भी होंगे तो भी इतना फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि सूर्य से सेल्फ कॉन्फिडेंस, चंद्रमा से मन की शक्ति और मंगल से एनर्जी, पराक्रम, मसल पावर उसको मिलेगी। तो बड़ा डिपेंड करता है, ऐसे ही हमें नहीं सोचना चाहिए कि कुंडली में योग बहुत बन गए हैं या दोष बहुत बन गए हैं, उसके अलावा भी चीजें चेक करने वाली होती हैं। अब योग तो बन गए लेकिन तीनों त्रिकोण आपके बेकार हो गए, कमजोर हो गए, तो आपका वो योग बनने का कोई फायदा नहीं हुआ। इसी प्रकार दोष तो बने लेकिन सूर्य, चंद्रमा, मंगल अच्छे हैं तो दोष का नुकसान भी आपको नहीं होने देंगे। ग्रह देखें कि अपनी मूल त्रिकोण राशि से कहाँ गया है, ये पॉइंट तो मैंने आपको बता दिया। अब आपको ये चेक करना है, मान लिया कि आपकी अंतर्दशा है चल रही है, सपोज कीजिए शनि की अंतर्दशा आपकी चल रही है, तो ये आपकी अंतर्दशा आपके पिता के लिए कैसी है? आप ये देखना चाहते हैं कि जो आपकी अंतर्दशा है, आपकी कोई भी ग्रह की अंतर्दशा चल रही है, सपोज कीजिए शनि की अंतर्दशा आपकी चल रही है और वो अंतर्दशा आपके पिता के लिए कैसी है, तो सूर्य से अंतर्दशा जो चल रही है उसका एक्सिस देख लें। अगर छह आठ है तो बीमारी हारी हो सकती है, पिता को कष्ट हो सकता है। दो बारह है तो धन हानि हो सकती है, मानसिक अशांति हो सकती है।
तो ये भी देखना जरूरी। आप ही की अंतर्दशा से सब चीजों का मालूम चल जाता है। भाग्य के लिए देखना है कि आपकी अंतर्दशा भाग्य के लिए कैसी है। आपकी अंतर्दशा चल रही है शनि की, आपकी अंतर्दशा चल रही है बुध की, वो आपके भाग्य के लिए कैसी है, यानी आपका भाग्य इस समय कैसा काम करेगा। तो भाग्येश या भाग्य भाव से, जो भी भाग्य भाव आपका है नौ भाव, वहां से अंतर्दशा का एक्सिस देखिए या नवमेश का अंतर्दशा से एक्सिस देखिए कि नवमेश से अंतर्दशा छठे आठवें बारहवें स्थान पे तुम, अगर नवमेश से अंतर्दशा छठे आठवें बारहवें में तुम कह सकते हैं कि भाग्य की हानि हो सकती है। तो इस दशा में जो अंतर्दशा चल रही है, कोई ऐसा इन्वेस्टमेंट ना करें जहां पे हमें भाग्य की आवश्यकता हो। जहां गारंटेड इन्वेस्टमेंट है, गारंटेड रिटर्न है, वहां तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जहां लक प्ले करता है तो वहां हम लोगों को इंटरेस्ट इन्वेस्ट करने से पहले दस बार सोचना चाहिए कि ये दशा जो चल रही है हमारी, ये हमारे भाग्य के लिए कैसी है। फिर दोबारा ये दशा जा चल रही जो हमारी चल रही है हमारे धन के लिए कैसी है, ये देखना है आपको कि धन हमारा आएगा या नहीं आएगा। तो धनेश का एक्सिस देख लीजिए अंतर्दशानाथ से, ये क्या है, धनेश और अंतर्दशानाथ का एक्सिस देखिए। धन भाव का स्वामी धनेश हो गया और अंतर्दशा को देखिए और धन भाव के स्वामी से अंतर्दशा नाथ कहाँ बैठा है कुंडली में, वो काउंट कीजिए। अब वो देखिए कि वो भी एक्सिस आपका छह आठ का तो नहीं है या दो बारह का तो नहीं है, तो वो भी चेक करना बहुत आवश्यक है। तो आप कह सकते हैं भाई धन के लिए दशा अच्छी नहीं है, तो इसलिए ऐसे केस में धन लगाना उचित नहीं है इस दशा के अंदर। आपके लिए कैसी है आपकी अंतर्दशा, ये भी बहुत जरूरी है। तो लग्नेश से अंतर्दशा का एक्सेस देख लीजिए आपके स्वास्थ्य के लिए कैसी है, क्योंकि लग्नेश आप स्वयं हैं, तो उससे अंतर्दशा का एक्सेस देखिए। अगर लग्नेश से अंतर्दशा का एक्सेस छह आठ का है तो आपके लिए वो दशा हंड्रेड परसेंट कष्टकारी होगी, हंड्रेड परसेंट आपको हेल्थ में प्रॉब्लम देने वाली होगी। तो ये सब चीजें आपको देखनी, तो ये सारे एक्सेस जो देखने हैं आपको, ये आप डी वन में भी देख लीजिए, डी नाइन चार्ट में भी देख लीजिए और गोचर में भी देख लीजिए। अगर तीन चार्ट में से दो चार्ट में ये एक्सेस खराब मिलते हैं तो निस्संदेह फल अच्छे नहीं मिलेंगे। अगर इन तीन कुंडलियों में से दो में ये एक्सेस ठीक मिलते हैं तो निसंदेह फल आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। तो ये बड़ा जरूरी है कि किसी भी कुंडली में सूर्य चंद्र मंगल को देखना, या अपनी वो मूल त्रिकोण राशि से कहा गया है, या आपकी अंतर्दशा आपके धन के लिए कैसी है, आपके भाग्य के लिए कैसी है, आपके पिता के लिए कैसी है, आपके लिए खुद के लिए कैसी है, ये चेक करना।
तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैंने आपको बताए अभी, और आगे बताऊंगा इससे ज़्यादा सीरीज में, सब चलते रहेंगे, अभी काफ़ी लंबा है। आप इन पाठों को अटेंड कीजिए, देखिए, और कोई astrology सीखना चाहता हो तो वो दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकता है। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नमस्कार।